डेट है आज 7 मार्च 2023। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है United Nation High Sea Treaty. ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर 3 के लिए भी और 2 के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, mains के लिए भी। ये ट्रीटी देखो 10 सालों से इस पे एग्रीमेंट चल रहा था। अभी कंट्रीज ने, यूनाइटेड नेशन में जो कंट्रीज हैं उन्होंने एग्री कर लिया है इस हाई सी ट्रीटी को। इसे 10 साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं इस ट्रीटी को जब ये लाई गई थी। तो ये हाई सी ट्रीटी क्या है और हाई सी का क्या मतलब होता है, इसके बारे में हम जानेंगे इसमें मेनली। ये फर्स्ट एवर ट्रीटी है। ट्रीटी को इंग्लिश में ट्रीटी और हिंदी में संधि बोलते हैं, संधि। तो ये फर्स्ट एवर ट्रीटी है जो वर्ल्ड के ओशन को प्रोटेक्ट करेगी जो नेशनल बाउंड्री से आउटसाइड होते हैं। देखो यहाँ पे समझते हैं हम, जैसे मान लो ये पहले वर्ल्ड मैप देखो आप, ये किसी भी कंट्री को आप अगर लोगे, जैसे मान लो हम इंडिया से बात करते हैं, इंडिया में अगर मान लो ये बाउंड्री है इंडिया की, इंडिया से हम समुद्र की तरफ जाएंगे, ओशन की तरफ, तो इसकी बात कर रहे हैं हम। देखो अगर जो ये लाइन है, ये वाली लाइन, अगर हम जो ये इंडिया के जो छोटे-छोटे से पार्ट बाहर निकल रहे हैं ओशन की तरफ, अगर हम इसे एक लाइन से मिला दें, इसे हम एक लाइन से मिला दें, मैं यहाँ पे देखो एक मैप बना के बताता हूँ आपको। जैसे मान लो कुछ पार्ट इंडिया के इस तरह से छोटे-छोटे पार्ट निकल रहे हैं बाहर की तरफ, और इन्हें मैं एक लाइन से मिला दूं। मान लो यहाँ से मैं लाइन खींची, ये, ये लाइन है मान लो, अब इस लाइन से मैंने मिला दिया। अब जो ये अंदर का जो वाटर है, मैं इसे जूम करके दिखाता हूं आपको, ये जो अंदर का वाटर है, ये वाला, ये जो वाटर है, इसे बोलेंगे इंटरनल वाटर। क्या बोलेंगे? Internal water. पूरा अधिकार उसी देश का होता है जिस देश के पास ये होता है। और जो ये लाइन है, जो रेड लाइन आपको दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से ये जो लैंड जो बाहर की तरफ निकल रहे हैं, हेडलैंड जो मिलाए हैं, इस लाइन को बोलते हैं बेस लाइन। जो रेड लाइन आपको दिखाई दे रही है इसे बोलेंगे बेस लाइन, बेस लाइन। तो ये बेस लाइन से अगर हम समुद्र की तरफ जाते हैं, बेस लाइन से समुद्र की तरफ जाएंगे, ओशन की तरफ, सागर की तरफ, तो ओशियन की तरफ बेस लाइन से 12 नॉटिकल माइल तक, 12 नॉटिकल माइल तक हमारा होता है टेरिटोरियल वाटर, टेरिटोरियल वाटर या टेरिटोरियल जोन या टेरिटोरियल सी या टेरिटोरियल एरिया, कुछ भी बोल सकते हो आप। 12 नॉटिकल माइल। और नॉटिकल माइल क्या है? देखो ओशन में डिस्टेंस को नॉटिकल माइल से मापते हैं और एक नॉटिकल माइल में 1.85 किलोमीटर होते हैं, 1.85 किलोमीटर होते हैं।
अच्छा, इस टेरिटोरियल जोन से आगे जाएंगे हम 12 नॉटिकल माइल से आगे, तो अगले 12 नॉटिकल माइल तक होता है कंटीगुअस जोन, कॉन्टिगुअस जोन या कॉन्टिगुअस एरिया बोल सकते हो, या कंटीगुअस जोन। तो ये कंटीगुअस जोन होता है, बेस लाइन से लगाएंगे तो ये 24 नॉटिकल माइल हो गया, और वैसे टेरिटोरियल जोन है उससे लेके अगला 12 नॉटिकल माइल तक हो गया कंटीगुअस जोन। अब बेस लाइन से, याद रखना, बेस लाइन से हम आगे जाएंगे 200 नॉटिकल माइल तक, 200 नॉटिकल माइल बेस लाइन से कहां गए, 200 नॉटिकल माइल। यहां पे देखते हैं हम, देखो यहां 12 नॉटिकल माइल तक था टेरिटोरियल जोन, अगले 12 नॉटिकल माइल तक था कंटिगुअस जोन, और बेस लाइन से हम जा रहे हैं 200 नॉटिकल माइल, यानी कि किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो लगभग हो जाएगा, इसे 1.85 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 370 किलोमीटर, यानी कि बेस लाइन से 370 किलोमीटर तक ओशन में, इसके चारों ओर कहीं पे भी ओशन है किसी भी देश के, तो वो जोन कहलाता है exclusive economic zone, exclusive economic zone EEZ। और ये ईईजेड कहां से कहां तक होता है, 200 नॉटिकल माइल तक। लेकिन एक्सक्लूसिव जोन ये जो टेरिटोरियल जोन है इससे लेके, यहां से लेके अगले एरिया तक जो बेस लाइन से 200 नॉटिकल माइल तक है वहां तक माना जाता है। टेरिटोरियल जोन से 200 नॉटिकल माइल बेस लाइन से, तो बेस लाइन से ये काउंट होता है 200 नॉटिकल माइल, ये आपको याद रखना है। अच्छा, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से बाहर ये सारा आता है हाई सी में, हाई सी में तो देखो टेरिटोरियल जो वाटर होता है इस पे तो उसी कंट्री का अधिकार होता है जिस कंट्री के आसपास है। यहाँ पे जो कोई कंट्री किसी दूसरे कंट्री के जहाज को, एरोप्लेन को उड़ने का इस पे आदेश भी नहीं दे सकता, यानी कि इसके ऊपर से भी नहीं निकल सकता अगर परमिशन ना दे तो। यहाँ पे कोई पानी का जहाज भी नहीं आ सकता, यानी कि शिप नहीं आ सकता। और अगला जो कंटिगुअस जोन है, कंटिगुअस जोन में देखो इस पे कंट्री का ही अधिकार होता है, लेकिन इसमें क्या है, जो अलाई कंट्री होते हैं उनके जहाज, शिप या एरोप्लेन जा सकते हैं, लेकिन एनिमी कंट्री के जो एरोप्लेन वगैरह उनको ये मना कर सकता है। कंटिगुअस जोन से बाहर यानी कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में किसी भी कंट्री का शिप भी जा सकता है, एरोप्लेन भी जा सकता है, लेकिन हाँ जिस कंट्री का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है उसी को अधिकार होता है वहां पे शिपिंग करने का या एक्सप्लोरेशन करने का। इस पे ये देखो यूएन क्लॉज के हिसाब से, यूएन क्लॉज, यूएन क्लॉज क्या है, United Nation Convention Law of Sea, इसके हिसाब से 1982 में बनाए गए थे ये लॉज, उसके हिसाब से ये है जो ये सारे जोन जो मैंने आपको बताए हैं। और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन से बाहर जितना भी जो समुद्र है उसे बोलते हैं हाई सी, यानी कि ये है beyond the national air space, air space. यानी कि देखो जो कंटिगुअस जोन है ये तो आता अपने नेशनल एयर स्पेस में, जैसे कंटिगुअस जोन है, कंटिगुअस जोन तक बोलते हैं उसे नेशनल एरोस्पेस, यानी कि वहाँ पे क्या है, कोई भी कंट्री अगर गुजरेगा किसी का भी जहाज तो उस कंट्री से परमिशन लेना पड़ेगा दूसरी कंट्री का अगर एरोप्लेन आएगा तो। और नेशनल एयर स्पेस के बाहर, कंटिगुअस जोन से बाहर, यानी कि 24 नॉटिकल माइल से बाहर, उसे बोलते हैं इंटरनेशनल एयर स्पेस, वहाँ पे कोई भी जा सकता है, जैसा हमने अभी डिस्कस किया था। तो हाई सी क्या होता है ये आपको पता चल गया, 200 नॉटिकल माइल से बाहर का एरिया सारा हाई सी में आता है और उसमें कोई भी कुछ भी कर सकता है, चाहे शिपिंग करे, चाहे एक्सप्लोरेशन करे मिनरल्स का, या एक कुछ और एक्टिविटी करे, कुछ भी कर सकता है। तो ये हाई सी को मैनेज करने के लिए इस पर किसका अधिकार हो, कितनी फिशिंग करे, इलीगल जो फिशिंग होती है उसको रोकने के लिए, इलीगल एक्टिविटी होती है उसको रोकने के लिए ये ट्रीटी लाई गई, हाई सी ट्रीटी, या संधि बोल सकते हो हिंदी में, यानी कि नेशनल बाउंड्री से बाहर का एरिया ओशन में गवर्न करने के लिए ट्रीटी लाई गई। और हाई सी ट्रीटी को Paris agreement for the ocean भी कहा जाता है, याद रखना ये Paris agreement for the ocean. और ये लीगली बाइंडिंग है, ये वर्ड आपको याद रखना है, यूपीएससी बहुत बार ये वर्डिंग देके पूछता है कि ये ट्रीटी लीगली बाइंडिंग, हिंदी में बोलते हैं बाध्यकारी, बाध्यकारी है या नहीं है, तो लीगली बाइंडिंग है ये। मैरीन लाइफ को इंटरनेशनल वाटर में प्रोटेक्ट करने के लिए लाई गई है। मैरीन लाइफ मतलब समुद्र में जो भी इकोसिस्टम है, लाइफ है, इकोलॉजी है, जैसे फिश है या कोई और वहाँ पे जानवर है, एनिमल है, कोई भी, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये ट्रीटी लाई गई है। इसका टारगेट ये है 2023 तक 30% जो सी है उसको प्रोटेक्ट करना है। ये 2022 में यूएन की जो बायोडाइवर्सिटी कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें भी ये प्रतिज्ञा ली गई थी, प्लेज ली गई थी। इसमें देखो जो मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज है उसको, उसके लिए लीगल फ्रेमवर्क एस्टेब्लिश करना, यानी कि उसके लिए रूल्स रेगुलेशन बनाने, ताकि हाई सी में जो भी जेनेटिक रिसोर्सेज है उनका इक्विटेबल शेयर हो सके, यानी कि जो भी रिसोर्सेज पाए जाते हैं हाई सी में उनका आपस में शेयर कर सके, उनके बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर कर सके, उनके बारे में मान लो कोई एक्टिविटी करते हैं हाई सी में तो वहाँ पे इन्वायरमेंटल का असेसमेंट भी कर सकें, पर्यावरण का मूल्यांकन। और वहाँ पे कॉमर्शियल एक्टिविटीज होती है, जैसे शिप वगैरह जाते हैं वहाँ से पानी के जहाज़, तो उनसे धुआँ वगैरह निकलता है, पॉल्यूशन होता है, या डीप सी माइनिंग करते हैं, अंदर बहुत ही गहरी माइनिंग करते हैं, वहाँ से मिनरल्स वगैरह निकालते हैं, तो इसकी वजह से इन्वायरमेंट को, पर्यावरण को वहाँ पे क्या नुकसान हो रहा है इसका भी असेसमेंट करना, मूल्यांकन करना। और इसके लिए जब ये हाई सी ट्रीटी अब ये लागू जब हो जाएगी इम्प्लीमेंट, तो इसके लिए हर साल एक मीटिंग होगी, उस मीटिंग को भी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज बोलेंगे। मीटिंग होगी इसकी पीरियोडिकली, जिसमें गवर्नेंस, बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए इश्यूज, इस, इस, इस तरह के इश्यू उठाए जाएंगे, मुद्दे उठाए जाएंगे। और जो भी इसमें ट्रीटी में सिग्नेटरीज होंगे, जो भी कंट्रीज इसमें पार्टी होंगे, वो ओशियन रिसोर्सेज को शेयर करेंगे आपस में, जो भी संसाधन है सागर में, ओशन में, उनको शेयर करेंगे आपस में। और जो ट्रीटी है ये बनाई गई है यूएन क्लोज के हिसाब से ही, जो United Nation Convention on Law of Sea है, ये 40 साल पहले बनाई गई थी, लगभग 1982 में 1982 में बनाई गई थी। और इसी के तहत ये एरिया डिफाइन किए गए थे कि हाई सी क्या है, ई जेड क्या है, कंटिन्यूअस जोन क्या है। तो हाई सी क्या है ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, 200 नॉटिकल माइल से बियॉन्ड जो एरिया है। तो ये सारा जो कंट्री कोई भी यहाँ पे फिश शिप करना चाह, फिश कर, फिशिंग करना चाहती है, शिप चलाना चाहती है या कोई रिसर्च करना चाहती है, वो यहाँ पे कर सकती है, इसके लिए कोई पाबंदी नहीं है। ये वर्ल्ड का 60% से भी ज़्यादा एरिया हाई सी में आता है, हाई सी में आता है। और हाई सी अभी अनरेगुलेटेड है, इसके लिए कोई रूल्स रेगुलेशन ऐसे है नहीं। और यहाँ पे इसलिए बहुत सारी कंट्री एक्सप्लोर करती रहती हैं, रिसर्च वगैरह करती रहती हैं, मिनरल्स को यहाँ पे देखती रहती हैं समुद्र में जाके। नेक्स्ट टॉपिक है Raisina Security Dialogue. ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर टू के लिए भी और थ्री के लिए भी। देखो Raisina Dialogue के बारे में हमने एक दो दिन पहले डिस्कस किया है अच्छे से। Raisina Dialogue एक मीटिंग होती है जो हमारा इंडिया कराता है, हर साल होती है एनुअली, 2016 से हो रही है। और कौन कराता है Raisina Dialogue को? मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर, जो हमारा विदेश मंत्रालय वो कराता है, और उसके साथ मिलके एक एनजीओ है, इंडिपेंडेंट थिंक टैंक भी बोल सकते हो या एनजीओ, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन या फिर गैर सरकारी संस्था हिंदी में बोलते हैं, उसका नाम है ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के साथ मिलकर कराती है Raisina Dialogue न्यू दिल्ली में। बहुत सारी कंट्रीज़ को इनवाइट किया जाता है इसमें, बहुत सारे एक्सपर्ट को, साइंटिस्ट को, अकेडमी को, कॉरपोरेशन, इंस्टीट्यूट, किसी को भी इनवाइट किया जा सकता है Raisina Dialogue में। Raisina Dialogue के अंदर ही ये Raisina Security Dialogue होता है, उसी के अंदर ही होता है ये। इसमें क्या करते हैं, देखो ये 2022 से स्टार्ट हुआ है। 2022 में पहला ये Raisina, Raisina Security Dialogue हुआ था। देखो सिक्योरिटी डायलॉग 2022 से स्टार्ट हुआ है और Raisina Dialogue 2016 से ही चल रहा है, ये बात आपको याद होनी चाहिए। तो Raisina Security Dialogue इस साल का 2023 में सेकंड एडिशन हो रहा है, ये सेकंड एडिशन। इसमें करते क्या है, इसमें देखो जैसे इसका नाम है सिक्योरिटी, यानी कि सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस के लिए ये कॉन्फ्रेंस होती है। और जो भी कंट्री इसमें पार्टिसिपेट करती है वहाँ उस कंट्री के देश के चीफ आते हैं, सिक्योरिटी चीफ या इंटेलिजेंस चीफ, जो इंटेलिजेंस एजेंसी होती है उनके चीफ। इंटेलिजेंस एजेंसी जैसे हमारे इंडिया में है raw, research analysis and wing, research analysis and wing है जो रॉ के बारे में आप जानते होंगे। तो इस तरह की इंटेलिजेंस जो होती हैं ऑर्गेनाइजेशन, उनके चीफ आते हैं, वर्ल्ड के टॉप ऑफिशियल्स आते हैं इसमें। और ये इस तरह से कन-, ये कॉन्फ्रेंस कराई जाती है। जैसे देखो मुनीच सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस होती है, इसे जर्मनी कराता है। एक सिंगापुर कराता है सांग्रीला डायलॉग, ये भी सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस होती है। तो इनके बारे में भी डिस्कस करेंगे दोनों के बारे में। तो इसी तरह की कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस ये इंडिया कंडक्ट कराता है सिक्योरिटी के लिए, Raisina Security Dialogue. और जो Raisina Security Dialogue है इसे ऑर्गेनाइज कौन करता है, आयोजित? देखो जो Raisina Dialogue है, Raisina Dialogue जिसके अंदर ये Raisina Security Dialogue किया जा रहा है, तो Raisina Dialogue को तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर कराती है, ऑब्जर्वर ये, ये ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के साथ मिलके। लेकिन इसी के अंदर Raisina Security Dialogue को रॉ कराता है organise, raw research analysis, research and analysis wing और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, ये दोनों मिलकर कराते हैं इसको, Raisina Security Dialogue को। और रॉ के बारे में आप जानते हैं, हमारे इंडिया की फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी है, फॉरेन इंटेलिजेंस एजेंसी यानी कि फॉरेन में, विदेश में ये इंटेलिजेंस के रिलेटेड कुछ इकट्ठा करती रहती है इंफॉर्मेशन, सूचना कि हमारे इंडिया पे कोई अटैक तो नहीं करने वाला, कोई घुसपैठिए तो नहीं आ, आ रहे हैं, कोई आतंकवादी अटैक तो नहीं होने वाला, टेररिस्ट अटैक। तो इस तरह की इंटेलिजेंस जुटाती रहती है ये रॉ। लगभग 250 इसके ऑफिशियल काम करते हैं, 250 ऑफिशियल काम करते हैं इसमें। और कहाँ से जाते हैं, जो आईपीएस वगैरह होते हैं उनको ही उठा लेते हैं भाई साहब, जो रॉ में जाना होता है, या दूसरे प्रोसेस से भी सीबीआई से यहाँ से ले लेते हैं ऑफिसर। तो जो रॉ है कब बनाई गई थी, ये बनाई गई थी, देखो चाइना वार हुआ था 1962 में, फिर पाकिस्तान वार हुआ था इंडिया से 1965 में। तो इसके बाद इंडिया को ये कमी खली कि एक इंटेलिजेंस एजेंसी होनी चाहिए इंडिया के पास जो ऐसी इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन जुटा सके जिसकी वजह से हमें पता चल सके अगर कोई कंट्री वार करना चाहता है या कुछ अटैक करना चाहता है या टेररिस्ट अटैक होना चाहता है, तो हम कुछ इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन जुटा सके और हमारे पास पहले से इंफॉर्मेशन हो। तो फिर ये 1968 में बनाई गई थी रॉ, 1968 में न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है इसका। और किसके अंडर काम करती है, देखो ये काम करती है कैबिनेट सेक्रेटेरिएट के अंदर। और कैबिनेट सेक्रेटेरिएट कौन होता है इसका हेड, देखो इसका हेड होता है आईएएस ऑफिसर ही, कैबिनेट सेक्रेटरी, कैबिनेट सेक्रेटरीट का। और ये किसके अंडर काम करता है, कैबिनेट सेक्रेट सेक्रेटेरिएट, ये डायरेक्टली अंडर काम करता है पीएम के, प्राइम मिनिस्टर के। तो ये कह सकते हो आप प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम करती है रो, प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम करता है कैबिनेट सेक्रेटरीट, और कैबिनेट सेक्रेटरीट काम करता है किस, कैबिनेट सेक्रेटरीट के अंदर काम करती है रो। और जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है ये किसके अंडर काम करती है, ये डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम करती है ये भी। तो रो और national security council Raisina security dialogue को ऑर्गेनाइज कराते हैं, आयोजित कराते हैं। पहली 2022 में हुई थी, ये दूसरी हो रही है 2023 में। तो इसमें क्या डिस्कस किया गया है, सेकेंड एडिशन है, 26 कंट्रीज ने पार्टिसिपेशन किया है, यूके, जापान, फ्रांस, बहरीन के इंटेलिजेंस चीफ भी आए हैं यहाँ पे, इस डिस्कशन में, इस कॉन्फ्रेंस में। फोकस क्या है? ग्लोबल सिक्योरिटी पे। ग्लोबल सिक्योरिटी यानी कि सुरक्षा कैसे इंश्योर की जाए ग्लोबल लेवल पे, काउंटर टेररिज्म कैसे, यानी कि आतंकवाद को कैसे रोका जाए, रेडिकलाइजेशन को कैसे रोका जाए, ड्रग ट्रैफिकिंग जो होती है अवैध तरीके से जो नशीली दवाइयों का एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है एक दूसरी कंट्री से, यानी कि इलीगल तरीके से बेची खरीदी जाती है, इनको कैसे रोका जाए। इलीगल आर्म्स स्मगलिंग होती है, आर्म्स का मतलब है वीपन्स, हथियार, तो ये अवैध तरीके से जो हथियार स्मगल किए जाते हैं एक दूसरी कंट्री में, उनको कैसे रोका जाए, इस पे ये सारा डिस्कशन हुआ है इसमें, जो सेकंड एडिशन हुआ है Raisina Security Dialogue का। अच्छा, जो मुनिच सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस है जिसे जर्मनी कराता है, इसे 1963 से करा रहा है जर्मनी। जर्मनी का ये बेवेरिया नाम के जगह में ये मुनिच ये सिटी है, वहाँ पे होता है ये कॉन्फ्रेंस, एनुअल कॉन्फ्रेंस है। ये भी इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी है। जर्मनी बहुत सारी कंट्रीज़ को इनवाइट करता है और इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करते हैं इसमें इंटरनल सिक्योरिटी से, पॉलिसी डिसीजन मेकर को कोई इंटेलिजेंस रिलेटेड पॉलिसी बनानी हो तो उनको इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं इसमें। बहुत सारी गवर्नमेंट के हेड ऑफ द स्टेट इसमें पार्टिसिपेशन करते हैं, बहुत सारी इंटेलिजेंस या ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या मिनिस्टर, पार्लियामेंट्री मेंबर या हाई रैंकिंग कोई रिप्रेजेंटेटिव आर्म फोर्सेस से है या साइंस सिविल सोसाइटी से या बिजनेस मीडिया से भी कोई एक्सपर्ट पार्टिसिपेट कर सकता है इसमें। कहाँ पे कराई जाती है? जर्मनी के बेवेरिया में मुनिच सिटी में एक होटल है, होटल बेवरिसिचर। ये बेवेरिसिचर है, इसका नाम याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखो, जर्मनी में मुनिच सिटी है, वहाँ पे कराया जाता है। तो दूसरा एक सा-, सांग्रीला डायलॉग, ये भी डिफेंस और सिक्योरिटी समिट है, एशिया का ये डिफेंस सिक्योरिटी समिट है जो एनुअली कराया जाता है, जिसमें डिफेंस मिनिस्टर पार्टिसिपेट करते हैं और हेड ऑफ द मिनिस्टर होते हैं जो वो पार्टिसिपेट करते हैं, मिलिट्री चीफ पार्टिसिपेट करते हैं। 28 एशिया पैसिफिक कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेशन करते हैं। कि कौन कराता है? सिंगापुर कराता है। सिंगापुर में ये international institute for strategic study है, ये इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है, ये इसको ऑर्गेनाइज करता है। सिंगापुर में ही होता है। सिंगापुर में एक होटल है जिसका नाम है सांग्रीला, उस होटल में कराया जाता है समिट, 2002 से कराया जा रहा है ये। तो होटल में होता है सांग्रीला में, इसलिए इसका नाम भी रख दिया सांग्रीला डायलॉग। नेक्स्ट टॉपिक है Organoid Intelligence. ये Prelims के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, GS paper 3 science and tech के लिए इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली न्यूज में क्यों है ये? देखो, जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी है एक, ये अमेरिका में मैरीलैंड में है, जॉन्स हॉपकिन यूनिवर्सिटी यानी कि अमेरिकन यूनिवर्सिटी है। इसके कुछ साइंटिस्ट ने अभी रिसर्च की है इस पे, Organoid Intelligence पे। तो ये रिसर्च आगे सहायता करेगी, इसकी वजह से बायो कंप्यूटर बनाए जा सकेंगे आगे, अच्छे बायो कंप्यूटर्स। तो इसमें हम जानेंगे ऑर्गेनॉइड क्या होता है, Organoid Intelligence क्या होता है और बायो कंप्यूटर क्या होता है। तो पहले जानते हैं ऑर्गेनॉइड क्या होता है।
देखो ऑर्गेनॉइड दो वर्ड से मिलके बना है, ऑर्गन और ये वॉइड, ऑर्गेनॉइड, ऑर्गन और ऑइड। तो ये क्या है मतलब इसका? देखो ऑर्गन तो आप जानते हो, ऑर्गन हमारे बॉडी के ऑर्गन कोई भी हो सकता है, लीवर हो सकता है, हार्ट हो सकता है, किडनी हो सकता है, ये सब ऑर्गन है हमारी बॉडी के। तो अगर कोई ऑर्गन लैब में बना दिया जाए, आर्टिफिशियली मैन मेड बना दिया जाए लैब में, और वो ऐसे ही काम करे जैसे ह्यूमन का नेचुरल ऑर्गन काम करता है, जैसे हार्ट बना दिया लैब में आर्टिफिशियल, या लीवर बना दिया, किडनी बना दिया, और इस तरह से ही काम करे जैसे ह्यूमन का नेचुरल किडनी काम करती है, तो उसी को बोलेंगे ऑर्गेनॉइड। यानी कि लैब ग्रोन टिश्यूज हैं ये जो रिसेंबल करते हैं ऑर्गन्स को, यानी कि ऑर्गन की तरह तरह ही काम करते हैं। थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होते हैं ये और स्टेम सेल से ड्राइव किए जाते हैं। स्टेम सेल क्या होती है, इसका लेक्चर साइंस एंड टेक के प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, डिटेल में देख सकते हो। ये समझ लो स्टेम सेल हमारी बॉडी में ही पाई जाती हैं और ये स्टेम सेल इनके पास ऐसी विशेषता होती है, ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि इनकी वजह से हम बॉडी का कोई भी अंग बना सकते हैं, जैसे हार्ट बना सकते हैं स्टेम सेल से, या कोई बॉडी का और पार्ट बना सकते हैं जो डैमेज हो चुका है और उसे फिट कर सकते हैं, फिर बॉडी सही से काम करने लगेगी। तो स्टेम सेल से ये बनाए जाते हैं थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर। स्मॉलर होते हैं ये, सिंपलर वर्जन होता है ऑर्गन का, और ये जैसे बॉडी में ऑर्गन काम करते हैं उन्हीं की तरह ही काम करते हैं, उन्हीं को मिमिक करते हैं। मिमिक का मतलब कॉपी करते हैं, उन्हीं की तरह काम करते हैं। जो मोस्ट कॉम्प्लेक्स ऑर्गन होते हैं उनको उनकी तरह ये काम कर सकते हैं, और सर्टेन टाइप के जो सेल होते हैं उनको प्रोड्यूस किया जा सकता है इनकी वजह से, ऑर्गेनॉइड की वजह से। इनकी कुछ रेंज होती है और इनका जो साइज होता है एक हेयर से भी कम साइज होता है। हेयर जो आपका बाल होता है सिर का, उसकी जो विड्थ है उससे भी कम होता है, और उस विड्थ से, हेयर से लेके, हेयर जितना मोटा होता है उससे लेके फाइव एम एम तक का हो सकता है, फाइव मिलीमीटर का तक का हो सकता है ऑर्गेनॉइड। मिलीमीटर कितना होता है आप जानते हो, एक मीटर में वन थाउजेंड मिलीमीटर होते हैं, एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, यानी कि एक सेंटीमीटर में भी दस, एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर हो गए। तो आप जान सकते हो कितना छोटा होता है ये। तो Organoid Intelligence क्या होता है? देखो ऑर्गेनॉइड जान गए हम, ऑर्गेनॉइड क्या होता है, एक ऑर्गन, आर्टिफिशियल ऑर्गन होता है। तो आर्टिफिशियल ऑर्गन की इंटेलिजेंस को ही Organoid Intelligence बोलेंगे, यानी कि ऑर्गेनॉइड की एबिलिटी जो वो काम कर सके, कुछ बिहेवियर, सर्टेन बिहेवियर को दर्शा सके अपनी खुद की इंटेलिजेंस से, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व कर सके, कुछ सीख सके, लर्निंग कर सके, या चेंजिंग इन्वायरमेंट की, जो इन्वायरमेंट चेंज हो रहा है उसको, उसको देखते हुए अपने आप को अडेप्ट कर ले, इन्वायरमेंट में अपने आप को ढाल ले, इस तरह के काम करे, उसी को ही Organoid Intelligence बोलते हैं।
ये देखो आने वाले समय में जो अभी करंट कंप्यूटर है ना, जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब ऐसी मशीन जो ह्यूमन ब्रेन की तरह खुद सोच ले, इस तरह कंप्यूटर काम करते हैं। उनसे भी ज़्यादा, उनसे भी ज़्यादा ये एफिशिएंट होंगे आने वाले समय में ये Organoid Intelligence. और Organoid Intelligence की वजह से बायो कंप्यूटर बनाए जाएंगे। और बायो कंप्यूटर क्या होते हैं? बायो कंप्यूटर हैं इस तरह के कंप्यूटर होते हैं जिन अगर कंप्यूटर को बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स को यूज करके बनाया जाए, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स मतलब जैसे डीएनए का, प्रोटीन का, इनको यूज करके कंप्यूटर, कंप्यूटेशनल टास्क परफॉर्म की जाए, उन्हीं को बोलेंगे बायो कंप्यूटर। ये कंप्यूटर बहुत तरह के ऑपरेशन ये परफॉर्म कर सकते हैं। ट्रेडिशनल कंप्यूटर जो होते हैं उनसे बहुत ही फास्टर ये परफॉर्म कर सकते हैं, बहुत ही फास्टर। तो बायो कंप्यूटर बन जाएंगे। इनसे देखो मेडिसिन और बायोटेक्नोलॉजी की फील्ड में एक तरह से रिवॉल्यूशन लाई जा सकती है, क्रांति लाई जा सकती है, अच्छी अच्छी मेडिसिन बनाई जा सकती हैं, बायोटेक्नोलॉजी की फील्ड में काम किया जा सकता है आगे। तो बायो कंप्यूटर सिंपली इन्हें डीएनए कंप्यूटर भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये डीएनए का स्टैंड यूज करके बनाए जाते हैं और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन स्टोर करके रखते हैं, प्रोसेस इन्फॉर्मेशन स्टोर करके रखते हैं ये बायो कंप्यूटर। नेक्स्ट टॉपिक है Army Court martial. ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर टू के लिए mains में। देखो कोर्ट मार्शल, देखो ये मिलिट्री के कोर्ट होते हैं, मिलिट्री के जैसे सिविल कोर्ट होते हैं, डिस्ट्रिक्ट में कोर्ट है, सेशन कोर्ट या नॉर्मल कोर्ट या फिर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, ये सिविलियन कोर्ट हैं, सिविल मामले को देखते हैं। लेकिन जो मिलिट्री के मामले होते हैं, मिलिट्री के मैटर, उनको देखता है ये कोर्ट मार्शल। जैसे मिलिट्री के कोई कर्मचारी है, आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में, किसी आर्म फोर्स में कोई अपराध करता है, क्राइम करता है आर्मी के अंदर ही, आर्मी के अंदर ही, तो उनको सजा कौन देता है? Court martial. तो ये आर्मी के कोर्ट मार्शल हैं, किस एक्ट से बनाए गए, कब बनाए गए, सारी डिटेल डिस्कस करेंगे अभी न्यूज में। इसलिए Army Court martial ने जम्मू कश्मीर में एक कैप्टन को, आर्मी में कैप्टन था, पोस्ट होती है कैप्टन, उसको लाइफ इम्प्रिजनमेंट रिकमेंड किया है। लाइफ इम्प्रिजनमेंट का आजीवन कारावास, क्योंकि इन्होंने तीन आदमियों को मार दिया था, इनकाउंटर कर दिया था। जुलाई 2020 में साउथ कश्मीर में सोफियन डिस्ट्रिक्ट है, उसमें आसिमपुरा नाम की जगह है, वहां पे तीन लोगों को मार दिया था। इस वजह से इनको लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिली है, इसलिए ये कोर्ट मार्शल न्यूज में है। तो कोर्ट मार्शल क्या है? ये अथॉरिटी है, जज की तरह ही काम करते हैं। ये आर्म फोर्स के मेंबर को सजा दे सकते हैं, मिलिट्री लॉ के तहत ये काम करते हैं और जो भी आदमी गिल्टी पाया जाता है, कोई अक्यूज, उसे पनिश करते हैं, सजा देते हैं। लीगल प्रोविजन क्या है कोर्ट मार्शल के लिए इंडिया में? देखो एक आर्म फोर्सेस ट्राइब्यूनल एक्ट बनाया था 2007 में, इसके तहत पार्लियामेंट ने ये एक्ट पास करके, क्योंकि हमारे संविधान में दिया हुआ है कि आर्मी के लिए, आर्मी के स्पेशली रूल करने के लिए उसे पार्लियामेंट पावर देता है, कॉन्स्टिट्यूशन को, कॉन्स्टिट्यूशन पावर देता है पार्लियामेंट को कि पार्लियामेंट लॉ बना सकती है आर्म फोर्स के गवर्न करने के लिए। तो आर्म फोर्स ट्राइब्यूनल एक्ट बनाया गया 2007 में पार्लियामेंट द्वारा। तो इसके तहत ये आर्म फोर्स ट्राइब्यूनल बनाई गई, ट्राइब्यूनल। तो इस ट्राइब्यूनल में जज ही होते हैं जो सजा देते हैं। तो ये ट्राइब्यूनल जो होती हैं किसके तहत काम करती हैं, ये देखो आर्मी एक्ट है 1950, नेवी एक्ट है 1957 का, एयरफोर्स एक्ट है 1950 का। तो इनसे ही पावर लेके, ये इनको ही पावर लेके ये डिस्प्यूट को सुलझाती हैं, मामले को, कंप्लेंट वगैरह को सुलझाती हैं, एडजुकेट करती हैं। कंपोजिशन क्या होती है आर्म फोर्स ट्राइब्यूनल की? इसमें देखो जुडिशियल मेंबर होते हैं, हाई कोर्ट का जज कोई रिटायर है तो वो जुडिशियल मेंबर होते हैं। कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर होते हैं, वो होते हैं अगर आर्म फोर्सेज में, आर्मी नेवी एयरफोर्स से कोई मेंबर रिटायर है तो उसको बना सकते हैं इसका मेंबर आर्म फोर्स ट्राइब्यूनल का। लेकिन वो मेजर जनरल की रैंक से ऊपर होना चाहिए या मेजर जनरल होना चाहिए, और तीन साल उसने सर्विस करी हो, तीन साल या तीन साल से ज़्यादा मेजर जनरल की रैंक पे, तो उसको एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर बना सकते हैं इस ट्राइब्यूनल का। या फिर कोई जज एडवोकेट जनरल होता है, इसको भी अपॉइंट किया जा सकता है एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर में, ट्राइब्यूनल में एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर की तरह अपॉइंट किया जा सकता है। एटलीस्ट उसने एडवोकेट जनरल जब रहा था वो जज एडवोकेट जनरल, तो उस कम से कम एक साल रहा वो, तभी उसे एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर बना सकते हैं आर्म फोर्स ट्राइब्यूनल का। चार तरह के होते हैं कोर्ट मार्शल, चार तरह के। एक तो general court martial, district court martial, summary general court martial और summary court martial. Army act है उसके अंदर देखो कोई भी आर्मी कोर्ट है, आर्मी का कोर्ट, वो किसी भी पर्सन को सजा दे सकता है किसी भी अपराध के लिए। लेकिन हाँ, अगर उस आर्मी पर्सनल ने, आर्मी का कोई मान लो कर्मचारी है, उसने सिविलियन पे कोई मर्डर किया है, रेप किया है, मतलब कोई सिविलियन आदमी पे, आर्मी में नहीं है वो, आर्मी से अलावा सिविलियन जो लोग हैं उन पे अगर रेप किया है या मर्डर किया है तो फिर उनको सिविलियन कोर्ट ही देगा सजा, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ही सजा देगा, फिर आर्मी कोर्ट नहीं देगा। अगर आर्मी के अंदर ही कोई क्राइम किया है तो उसे आर्मी कोर्ट देखता है। क्या अगर मान लो आर्मी कोर्ट है जो ये कोर्ट मार्शल, इन्होंने सजा दी किसी आर्मी पर्सनल को, पर्सनल जानते हो कर्मचारी, एक होता है पर्सनल और एक होता है पर्सोनेल। तो पर्सोनेल का मतलब होता है कर्मचारी, ये स्पेलिंग है P R S O double N E L, और एक होता है पर्सनल, पर्सनल का मतलब निजी, निजी मामला जैसे पर्सनल मैटर। तो पर्सोनेल होते हैं जो आर्मी के कर्मचारी, उनको अगर सजा दे दी कोर्ट मार्शल ने, क्या इनके पास कोई और ऑप्शन है? बिल्कुल है, ये पार्डनिंग पावर होती है ना जो प्रेसिडेंट की, वो इनमें भी चलती है कोर्ट मार्शल में भी। तो जो प्रेसिडेंट है वो पार्डन कर सकते हैं। आर्टिकल 72 के अंदर प्रेसिडेंट को पावर है, जुडिशियल पावर, कि वो पार्डन भी कर सकते हैं, रिप्रीव भी कर सकते हैं, रेस्पाइट रिमिशन यानी कि उसकी पनिशमेंट को घटा भी सकते हैं, दूसरी उसमें बदल सकते हैं सेंटेंस को, या फिर उसे बिल्कुल पार्डन भी कर सकते हैं, बिल्कुल माफ़ कर सकते हैं उसकी सज़ा को। तो ये कोर्ट मार्शल का जो भी सेंटेंस है, सज़ा दी जाती है किसी भी पर्सनल को, कर्मचारी को, तो प्रेसिडेंट क्षमा कर सकते हैं आर्टिकल 72 के अंदर। नेक्स्ट टॉपिक है Swachh Sujal Shakti Samman 2023।
ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर थ्री के लिए इन्वायरमेंट से रिलेटेड टॉपिक है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने अभी देखो प्राइज दिए हैं सुजल, ये Swachh Sujal Samman शक्ति सम्मान 2023 के। ये देखो इसी टाइम पे जल शक्ति अभियान ने लॉन्च किया है कैच the rain 2023 new Delhi में। Swachh Sujal Shakti Samman क्या है और किस लिए दिए जाते हैं? ये महिलाओं को दिए जाते हैं, महिलाओं का कंट्रीब्यूशन जो रहा है स्वच्छ सुजल भारत के लिए। ये क्या है स्वच्छ सुजल भारत में क्या करती हैं महिलाएँ? महिलाएँ इसमें देखो घर घर जाती हैं और अवेयरनेस फैलाती हैं, वाटर कंजर्वेशन के लिए काम करती हैं, पानी को बचाने के लिए, हर घर जल विलेज ये जो अभियान है इसके लिए काम करती हैं, ओडीएफ प्लस मॉडल विलेज के लिए काम करती हैं। ओडीएफ प्लस का मतलब ओपन डेफिकेशन फ्री, यानी कि कोई भी आदमी किसी गांव में किसी शहर में खुले में शौच आदि ना करे और टॉयलेट ना करे खुले में। और वहाँ पे अगर कोई मान लो बाथरूम वगैरह लेटरिन वगैरह बनी हुई है, टॉयलेट बनी हुई है, उससे जो मल निकलता है उसको प्रोसेस भी किया जाए, उस वेस्ट को प्रोसेस किया जाए, उससे गैस वगैरह बनाई जाए, तो वो है ओडीएफ प्लस मॉडल विलेज। तो ये नेशनल फ्लैगशिप मिशन है, इनके बारे में महिलाएं कंट्रीब्यूट करती हैं तो उनको दिया जाता है ये सम्मान, Swachh Sujal Shakti Samman. Union ministry of Jal Shakti है उसका ये इवेंट है, महिलाएं जो भी रूरल वाटर या सैनिटेशन सेक्टर में काम करती हैं उन चैंपियन को ऑनर दिया जाता है, सम्मान दिया जाता है। जो भी मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने कैच the rain campaign चलाया, ये क्या है? कैच the rain का मतलब बारिश को पकड़ो, और बारिश को कैसे पकड़ेंगे? बारिश को पानी को इकट्ठा करेंगे, रेन हार्वेस्टिंग है एक तरह से, रेन वार, rain water harvesting structure है ये। इसमें क्या है, रेन को कैच किया जाता है, यानी कि वाटर को स्टोर किया जाता है, जहाँ पे भी गिरता है, where where it falls when it falls, जब भी जहाँ भी ये पानी बारिश का गिरेगा वहाँ पानी को स्टोर करो, इकट्ठा करो और पानी को रीयूज करो। ये नेशनल वाटर मिशन है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति का, ये इसको इम्प्लीमेंट करती है इस कैंपेन को, कैच the rain campaign को, और पूरी कंट्री में रूरल अर्बन एरियाज में ये कैंपेन चलाया जाता है। कैंपेन को हिंदी में बोलते हैं अभियान। नेक्स्ट टॉपिक है Megha-Tropiques-1, ये Prelims के लिए इंपॉर्टेंट है, GS paper three science and tech में। ये देखो एक सैटेलाइट है, क्या काम करता है किसका है, इतना बस आपको याद रखना है। इंडिया और फ्रांस का जॉइंट सैटेलाइट मिशन है ये। ये वाटर साइकिल एनर्जी एक्सचेंज है जो ट्रॉपिक्स में, उसको ये करेगा। ट्रॉपिक्स का मतलब देखो ये अर्थ है, अर्थ के बीच में ये भूमध्य रेखा है, जीरो डिग्री इक्वेटर बोलते हैं। जीरो डिग्री इक्वेटर से दोनों साइड नॉर्थ में और साउथ में twenty three and half degree north और साउथ, ये वाले एरिया को बोलते हैं ट्रॉपिक्स। तो ट्रॉपिक्स में वाटर साइकिल यानी कि बादल बन रहे हैं कहाँ पे, कितना पानी है बादल में, किस तरह से बन रहे हैं, क्या प्रोसेस है, ये सारा सैटेलाइट के जरिए पता लगाया जा सकेगा ट्रॉपिक्स में इस सैटेलाइट के जरिए। तो ऑब्जेक्टिव समझ गए, वाटर साइकिल को यानी कि कन्वेक्टिव सिस्टम है जो कन्वेक्टिव सिस्टम का मतलब जो धूप पड़ती है सनशाइन ट्रॉपिक्स में, यहाँ पे ज़्यादा सनशाइन होती है, इसकी वजह से समुद्र का पानी वाष्पीकरण होता है उसका, यानी कि इवोपरेशन होता है। इवोपरेशन होगा, फिर कंडेंसेशन होगा, संघनन क्रिया होगी। कंडेंसेशन का मतलब संघनन क्रिया बोलते हैं हिंदी में, कंडेंसेशन यानी कि जो वाटर वेपर है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएँगे, इसी को बोलते हैं कंडेंसेशन क्रिया। लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएँगे ये, फिर वहाँ पे जो छोटे छोटे पार्टिकल होते हैं, धूल के कण या किसी और पार्टिकल होते हैं, उनके आसपास ये इकट्ठा हो जाते हैं, जिनकी वजह से बादल क्लाउड बन जाते हैं। फिर ज़्यादा हैवी हो जाते हैं तो फिर ये बारिश में कन्वर्ट हो जाते हैं, बरसने लगते हैं, जिसे प्रेसिपिटेशन बोलते हैं या रेनफॉल। प्रेसिपिटेशन में रेनफॉल भी आ जाता है प्रेसिपिटेशन में, या फिर हेल स्टॉर्म, ओले पड़ना या ड्रिजलिंग, छोटी छोटी बूंदें पड़ना, ये सब आ जाते हैं प्रेसिपिटेशन में। तो रेनफॉल हो जाएगा इसकी वजह से, अगर ज़्यादा भारी हो जाएगा पानी, बादल ज़्यादा हो जाएँगे। तो ये जो सिस्टम है, इस सिस्टम को समझने के लिए सैटेलाइट बनाया गया है ये, यानी कि ट्रॉपिकल वेदर को समझने के लिए, ट्रॉपिकल क्लाइमेट को समझने के लिए, एनर्जी, मॉइस्चर, बजट एटमॉस्फेयर में ट्रॉपिकल रीजन में, इसको समझने के लिए। तो साइंटिफिक डेटा देगा वाटर साइकिल का ट्रॉपिकल एटमॉस्फेयर में, क्लाउड के बारे में, वाटर वेपर के बारे में, प्रेसिपिटेशन के बारे में, इवोपरेशन के बारे में, सब के बारे में इंफॉर्मेशन देगा ये। जो Megha-Tropiques है ये डे नाइट ऑल वेदर में काम करेगा, सारी कैपेबिलिटी है, सारे सिस्टम में काम करेगा, चाहे डे हो नाइट हो, चाहे बारिश हो बरसात हो धूप हो, किसी में भी काम करेगा। नेक्स्ट टॉपिक है mission Hariyali. Mission Hariyali recently news में इसलिए है क्योंकि देखो बिहार डिस्ट्रिक्ट है, बिहार में डिस्ट्रिक्ट है नालंदा डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे ये एक वॉलंटियर लेड इनिशिएटिव है। इसे देखो आप एनवायरनमेंट से रिलेटेड कोई एसे का टॉपिक आता है या एथिक्स में टॉपिक आता है, वहाँ पे यूज कर सकते हो इसको। एक केस स्टडी है एक तरह से ये Mission Hariyali, और इस तरह से Prelims में भी पूछा जा सकता है, तो याद रखना वॉलंटियर लेड इनिशिएटिव है, यानी कि ये किसी गवर्नमेंट का नहीं है, किसी एनजीओ वगैरह का नहीं है, लोगों ने अपने आप चलाया है ये। इसमें क्या करते हैं, कुछ लोग इकट्ठा होकर आए, वो इसमें हर दिन 500 से 600 प्लांट बांटते हैं, पौधे बांटते हैं पब्लिक प्लेसेस में, गवर्नमेंट ऑफिशियल को, स्कूल में, मार्केट में लोगों को बांटते हैं, चिल्ड्रन को, बड़े बुजुर्गों को बांटते हैं, ताकि उनके आसपास जो भी उन्हें स्पेस दिखे उन पौधों को लगाए और ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे पेड़ हों। ये इसका टारगेट है। तो इसका इम्पैक्ट क्या होगा, देखो इसका इम्पैक्ट ये हुआ है, नालंदा में 2016 से 1 मिलियन फ्रूट ट्री लगा चुके हैं ये, यानी कि 10 लाख से भी ज़्यादा फल के ये पेड़ लगा चुके हैं नालंदा में। तो इनसे बहुत बेनिफिट होगा, वहाँ पे रेजिडेंट्स को भी इनकम जनरेट होगी, वहाँ पे बेच सकेंगे फ्रूट्स को। नेक्स्ट टॉपिक है Bamboo Crash Barrier, या बाहुबली भी बोलते हैं, बाहुबली या Bamboo Crash Barrier. बैरियर आप जानते हो, बैरियर आप जैसे देखो रोड है, रोड के आसपास स्टील के बैरियर लगे होते हैं ना, जो कोई यहाँ पे कोई कुत्ता या जानवर घुस ना सके, इसके लिए बैरियर लगा देते हैं रोड के साइड में। इस तरह के बैरियर लगाए गए हैं बम्बू से, बांस से। तो ये Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है। और ये देखो एनवायरनमेंट से रिलेटेड टॉपिक है, उसमें भी ये केस स्टडी यूज की जा सकती है, या एसे के पेपर में भी यूज किया जा सकता है।
देखो अभी तक स्टील के बैरियर लगते हैं रोड के आसपास, लेकिन ये महाराष्ट्र में वानी वरोड़ा हाईवे जो उसके पास बाँस के बने हुए ये बैरियर लगाए हैं 200 मीटर लंबे। वर्ल्ड में पहली बार ऐसा हुआ है। बम्बू मटेरियल यूज किया गया है इस, और ये हाई डेंसिटी पॉलीएथिलीन और कैरियोसोट ऑयल से ये कोटेड किए गए हैं, यानी कि बम्बू के साथ साथ इनको भी यूज किया गया, पॉलीथीन वगैरह, हाई डेंसिटी पॉलीथीन और कैरोसोट ऑयल को, इनसे बनाए गए हैं ये बैरियर। सिग्निफिकेंस क्या होगा? देखो इनमें अवेयरनेस आएगी लोगों में कि एक तो स्टील जब यूज करते हैं, स्टील बनाने में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है जो वो नहीं हो सकेगा, बम्बू से बैरियर बना सकेंगे। और जब बम्बू यूज होगा तो बम्बू इंडस्ट्री भी बूस्ट होगी। बम्बू इंडस्ट्री यानी कि जो लोग बम्बू उगाते हैं उनकी डिमांड ज़्यादा बढ़ेगी, वो बेच सकेंगे अच्छे दामों में, तो इससे इन्वायरमेंटल कंसर्न भी एड्रेस हो सकेगी, रूरल और एग्रीकल्चर फ्रेंडली इंडस्ट्री भी प्रमोट होगी, और रूरल एरियाज़ में जो बम्बू उगाते हैं उनके लिए इनकम भी जनरेट होगी, यानी कि सबके लिए विन विन सिचुएशन है। विन विन सिचुएशन जानते हो ना आप, इसे तब यूज करते हैं विन विन सिचुएशन वर्ड को, तब कोई जो भी पार्टी इन्वॉल्व है ना किसी अवस्था में, सिचुएशन में, सबको फायदा हो रहा हो, उसको बोलते हैं विन विन सिचुएशन। तो ये विन विन सिचुएशन हो गई एक तरह से। तो थोड़ा बम्बू के बारे में जान लेते हैं हम, बम्बू के बारे में पूछा जा सकता है प्रीलिम में भी। बम्बू देखो एवरग्रीन पेरेनियल फ्लावरिंग ग्रास है, ये ग्रास की कैटेगरी में आता है, ट्री में नहीं आता। इंडिया ने कुछ साल पहले ये एक्ट के तहत ट्री में आता था, यानी कि जंगलों में लोग इसे काट नहीं सकते थे बम्बू को, लेकिन ट्री की कैटेगरी से ये हटा दिया, यानी कि जंगलों में तो अब भी नहीं काट सकते, लेकिन जंगल के आसपास कहीं पे है, जंगल से दूर, तो बम्बू को काटा जा सकता है, क्योंकि ये घास की कैटेगरी में आता है, ग्रास की कैटेगरी में, ट्री नहीं माना जाता, याद रखना, पेड़ की कैटेगरी में नहीं आता, ये पूछा जा सकता है आपसे। सबसे ज़्यादा बम्बू हमारे इंडिया में मध्य प्रदेश उगाता है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है बम्बू का मध्य प्रदेश, और 50% से ज़्यादा तो बम्बू नॉर्थ ईस्ट के एरिया में होता है, नॉर्थ ईस्ट या जैसे अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, इन एरियाज में होता है 50% से ज़्यादा बम्बू। पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है चाइना बम्बू को, इंडिया सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, और लार्जेस्ट डाइवर्सिटी भी चाइना में होती है। उसके बाद जो डाइवर्सिटी है सेकंड इंडिया में डाइवर्सिटी पाई जाती है, यानी कि विभिन्न विभिन्न प्रकार के डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के बम्बू बांस जो इंडिया में पाए जाते हैं, सेकंड लार्जेस्ट, और सबसे ज़्यादा चाइना में। नेक्स्ट टॉपिक है World Bank index on life cycle of working woman. ये देखो mains के लिए इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर टू के लिए भी, वन में भी पूछा जा सकता है, सोसाइटी से, सोसाइटी से रिलेटेड टॉपिक है, महिलाओं के लिए है ये। World Bank ने इंडेक्स निकाली है, इसमें बताया है कि वर्किंग जो वुमन है उनकी लाइफ साइकिल पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, इंडिया के लिए भी और ग्लोबल के लिए भी। देखो इंडिया ने इसमें 74.4 स्कोर किया है। इसमें बताया है कि महिलाओं के लिए इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी जो है उनको क्या प्रभाव पड़ रहा है, जो लॉज बने हुए हैं किसी कंट्री में, जो कानून बने हुए हैं वो क्या प्रभाव डाल रहे हैं महिलाओं की इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी में, यानी कि महिलाओं को जॉब के लिए क्या-क्या मौके हैं, कितना जॉब कर पाती हैं, क्या-क्या परेशानियां होती हैं, तो वो लोग कितना इनकी हेल्प कर पा रहे हैं, कितना प्रभाव डाल रहे हैं, ये इस इंडेक्स में बताया गया है।
इनमें देखा गया है कि महिलाओं की मोबिलिटी, वर्क प्लेस में पे क्या है, उनकी सैलरी, मैरिज की वजह से क्या प्रभाव पड़ा है जॉब पे, पेरेंटहुड की वजह से जब बच्चे पैदा हो जाते हैं तो बच्चों के बाद क्या प्रभाव पड़ता है उनकी जॉब पे, एंटरप्रेन्योरशिप कितनी है, उद्योगपति कितनी महिलाएं, ये सब कुछ इसमें देखा गया डेटा। तो working women के क्या क्या इशू हैं पहले देखते हैं ग्लोबली। ग्लोबली देखो, जितना मैन को लीगल राइट है, जितना मैन को लीगल राइट है उसका 77% ही महिलाएँ इंजॉय कर पाती हैं। और करंट पेस में देखो जेंडर इक्वलिटी के लिए जितने भी कदम उठाए जा रहे हैं ग्लोबल लेवल पे, महिला और पुरुष एक समान हो, इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। एक मिनट रुको, मैं पानी पी लेता हूँ। <coughs> तो जो भी ग्लोबल लेवल पे प्रयास किए जा रहे हैं, एफर्ट लगाए जा रहे हैं जेंडर इक्वलिटी के लिए, अगर इसी तरह से ये चलते रहे तो आने वाले 50 साल लग जाएँगे कम से कम जेंडर इक्वलिटी इंश्योर करने के लिए। हर जगह महिला और पुरुष को इक्वल बनाने के लिए और भी कम से कम 50 साल लग जाएँगे इसी पेस से अगर चलते रहे, यानी कि ज़्यादा एफर्ट करने पड़ेंगे अगर 2030 तक ये टारगेट अचीव करना है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में एक टारगेट है जेंडर इक्वलिटी का, और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या है बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, और जानना है इन ये आपको पॉलिटी या इकोनॉमी की प्लेलिस्ट में लेक्चर मिल जाएगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पे। इंडिया ने क्या क्या एफर्ट किए हैं, देखो इंडिया के जो लॉ हैं वो प्रभावित करते हैं वुमन की पे को भी, पेंशन को भी, इनहेरिटेंस और प्रॉपर्टी राइट को भी। जो लॉज हैं वो महिला के जो वर्क है उसको भी प्रभावित करते हैं, चिल्ड्रन के बाद यानी कि बच्चे जब पैदा हो जाते हैं महिलाओं के वर्क को प्रभावित करते हैं, और महिलाओं को स्टार्टिंग में भी और बिजनेस रनिंग करने में भी बहुत सारी बाधाएँ होती हैं इंडिया में। रिपोर्ट में सजेशन क्या दिए हैं, सजेशन ये दिए हैं कि लीगल इक्वलिटी है महिलाओं के लिए, इसको रिफॉर्म किया जाए, सुधार लाया जाए और इक्वल पे दी जाए महिलाओं को इक्वल काम के लिए, यानी कि अगर महिला और पुरुष सेम काम को करते हैं तो उन्हें स्मॉल सेम ही रिम्यूनरेशन दी जाए, इक्वल रिम्यूनरेशन यानी कि इक्वल सैलरी दी जाए उन्हें, ये मैंडेटरी होना चाहिए। और जो महिलाएँ उनको नाइट में काम करने की अनुमति दी जाए जैसे मैन कर सकते हैं, इस तरह के स्टेप लिए हैं बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट ने, जैसे कर्नाटक ने, यूपी ने स्टेप लिए हैं, महिलाएँ नाइट शिफ्ट कर सकती हैं जैसे पुरुष करते हैं फैक्ट्रीज में, वो भी नाइट शिफ्ट कर सकती हैं। और महिलाओं को इंडस्ट्रीज जॉब के लिए जिस इंडस्ट्रीज में मैन काम कर सकते हैं उसमें महिलाओं को भी आदेश दी जाए, यानी कि परमिशन दी जाए, वो भी काम कर सकते हैं। अच्छा, प्रॉब्लम कौन कौन सी हैं जो महिलाओं को फेस करनी पड़ती हैं वर्क प्लेस पे और फैमिली में? देखो पहले जानते हैं फैमिली में क्या क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है महिलाओं को। पहली बात तो फैमिली ड्यूटीज़। देखो इतना ड्यूटीज़ कर्तव्य मैन को नहीं निभाने पड़ते जितने महिलाओं को निभाने पड़ते हैं, क्योंकि आपको पता है मेन जो मैन है, जो पुरुष है, मेनली जॉब करता है और सारे काम किसको करने पड़ते हैं, फैमिली ड्यूटीज़ को। अगर कोई महिला जॉब भी करती है तो भी उसके बाद, जॉब करने के बाद भी उसे सारे घर के कामकाज करने पड़ते हैं, झाड़ू पोछा, बच्चों को संभालना, बुजुर्गों को संभालना, सारे उनके कपड़े धोना, ये सब कुछ फैमिली ड्यूटीज़ निभानी पड़ती हैं। टाइम बैलेंस करना पड़ता है ज़्यादा महिला को मेन से ज़्यादा इन सारी एक्टिविटीज़ में। मदर रिस्पॉन्सिबिलिटी, बच्चा पैदा भी महिला ही करती है, उसकी फिर देखभाल भी सारी महिला की जिम्मेदारी होती है अधिकतर घरों में। बिजनेस या टूर्स ट्रेनिंग जो महिला करती है उसको संभालना होता है फैमिली ड्यूटीज़ के साथ साथ। हेल्थ और फिटनेस, इसमें भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। महिलाओं को हेल्थ प्रॉब्लम, फिटनेस प्रॉब्लम ज़्यादा झेलनी पड़ती है पुरुषों के मुकाबले। नेक्स्ट है वर्क प्लेस पे, जहाँ पे वो जॉब करती है वहाँ पे क्या प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है महिलाओं को। एक तो जेंडर बाइस, मैन और पुरुष के बीच में आपको पता है पक्षपात होता है, बाइस होता है, बाइस मतलब पक्षपात। इनसफिशिएंट मैटरनिटी लीव, महिलाओं को मैटरनिटी लीव भी नहीं मिल पाती, या मिलती हैं तो बहुत ही कम मिलती हैं, या महिलाओं को बहुत सारी फैक्ट्री हायर भी नहीं करती। उन्हें लगता है कि अगर महिला आगे प्रेग्नेंट होगी फिर इसे हमें जॉब के, जॉब से छुट्टी देनी पड़ेगी, वो हमें फ्री फंड में इसको सैलरी देनी पड़ेगी, तो ये सारी फेस करनी पड़ती है प्रॉब्लम। मेंटल फिजिकल हैरासमेंट, आप सबको पता है, देखो वर्क प्लेस पे बहुत सारी महिलाओं को हैरासमेंट देखने को मिलता है, लोग सताते हैं, कमेंट पास करते हैं तरह तरह के। अनइक्वल पे, महिलाओं को बहुत सारी इंडस्ट्रीज में इक्वल पेमेंट भी नहीं मिलती, सैलरी इक्वल नहीं मिलती पुरुषों के मुकाबले। लीडरशिप में प्रॉब्लम देखने को मिलती है, ऐसा मानते हैं बहुत सारे लोग कि लीडरशिप वो अच्छे से नहीं निभा पाती, तो ये सारी प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है महिलाओं को वर्क प्लेस पे। तो ये आप यूज कर सकते हो देखो mains के आंसर में, क्योंकि हर साल mains में एक टॉपिक तो वुमेन से रिलेटेड पूछा ही जाता है, एथिक्स के पेपर में भी पूछा जाता है, जीएस पेपर टू में भी, सोसाइटी जो टॉपिक है जीएस पेपर वन में उसमें भी पूछा जा सकता है। तो यही टॉपिक थे इस लेक्चर में।